जय गौ माता की, जय भारत माता की। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ कि माँ भगवती की कृपा से आप लोग बहुत अच्छे होंगे और माँ भगवती की कृपा आप लोगों पर सदैव बनी रहे। मैं अंशुमन शर्मा आप सबका आपके अपने चैनल ज्योतिष साधना केंद्र में स्वागत करता हूँ और आज एक नए विषय को लेकर आप लोगों के समक्ष आने का फिर सौभाग्य प्राप्त हुआ है। विषय क्या है दोस्तों? विषय है गाड़ी, बाइक और मोबाइल। ये तीनों चीज़ें ऐसी हैं जो हमारे जीवन में, निजी जीवन में हर दिन प्रयोग में आती हैं, परंतु उस समय पे परेशानी खड़ी हो जाती है जब ये खराब होकर किसी रिपेयर शॉप पर खड़ी हो जाती है, बहुत बड़ी गंभीर समस्या बन जाती है। तो क्या समाधान है, क्या सलूशन है इनका, इस पर चर्चा करते हैं। इससे पहले यदि दोस्तों आप इस समय हमारी इस वीडियो को किसी भी सोशल साइट पर देख रहे हैं तो पूरी जानकारी आपको केवल आपके अपने चैनल यूट्यूब चैनल ज्योतिष साधना केंद्र पर ही प्राप्त होगी। नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को प्रेस करिएगा ताकि और भी आपको जानकारियां प्राप्त हो पाएं। आइए इस विषय पर चर्चा करते हैं। दोस्तों, अक्सर ये गंभीर परिस्थितियां देखने को मिलती, कई बार तो इतने गंभीर हादसे हो जाते हैं कि परिवार का कोई सदस्य भी इसमें ईश्वर को प्राप्त हो जाता है, ईश्वर की शरण में चला जाता है संसार को छोड़कर। कई बार बाइक पर ये स्थितियां देखने को मिलती हैं, नई नई गाड़ियां जैसे परचेज की गई है उसके साथ ही कुछ दिनों के बाद, कुछ महीनों के बाद इस तरह की घटनाएं घट जाती हैं, जो कि बड़ा गंभीर विषय है, क्योंकि परिवार के किसी सदस्य का जाना शायद इससे बड़ा लॉस कोई जीवन में हो ही नहीं सकता है। ऐसे क्या कारण रहते हैं दोस्तों कि जिनके पीछे इस तरह की घटनाएं घट जाती हैं? तो क्या हम लोग समाधान करें, क्या सलूशन करें? क्योंकि अगर नींव किसी चीज़ की अच्छी रखी जाती है तो वो अच्छी चलती है, अगर नींव रखने की स्थिति अच्छी नहीं है तो वो चीज़ परेशान ही करेगी। उसी प्रकार जिस प्रकार अगर दीवारें मजबूत हैं तो छत का लंटर लम, काफ़ी लंबे दिनों तक चलेगा, परंतु अगर दीवारें कमज़ोर है तो लंटर भले ही कितना मजबूत क्यों ना हो, वो एक ना एक दिन नीचे आ ही जाएगा। उसी प्रकार से जीवन में ये तीनों चीज़ें अक्सर, आज हम इन्हीं तीनों चीज़ों पर ही बात करने वाले हैं। बाकी चीज़ों पर मकान है उस पर फिर कभी, अन्य और भी बहुत से ऐसे विषय हैं कि हम इन चीज़ों को कब खरीदे कब ना खरीदे, इस चीज़ का हमें विशेष ध्यान रखना है। और वो भी बड़े आसान तरीके से आप लोग सहजता से इस कार्य को कर सकते हैं, क्योंकि जब ये शब्द आता है कि मुहूर्त निकलवाना तो एक लंबा प्रोसेस हो जाता है। शायद आज भाग दौड़ भरी इस लाइफ में हमारे पास इतना क्षण, इतना समय नहीं होता है कि हम ब्राह्मण के पास जाए या किसी योग्य ज्ञानी के पास जाए, उससे जानकारी लेके कब हम इस उपकरण को निकलवाएं। तो आप स्वयं योगी कैसे बने, स्वयं ज्ञानी कैसे बने, कैसे समय निकालें कि जिससे आप सही समय पर आप अपने इन तीनों उपकरणों को खरीद पाएं। क्योंकि मोबाइल ख़राब हो जाता है तब भी समस्या है, गाड़ी ख़राब हो जाती तब भी, और बाइक ख़राब हो जाए तब भी। और अक्सर ये चीज़ें रिपेयर शॉप पर पड़ी रहती हैं ठीक होने के लिए। तो आज हम स्टार्टिंग से ही इनका आपको बताएंगे कि जब आप इनको लेने का समय कैसे करें उस समय पर और क्या शुभ समय रहता है। इसके लिए दोस्तों सबसे अच्छा आपके लिए क्या है कि हमारे इस जीवन में बारह राशियाँ बारह ही लगन होते हैं। उनमें से चार लगन ऐसे हैं जो हमारी इन चीज़ों को खरीदने के लिए बड़े ही सुयोग्य होते हैं, जिनका स्वभाव चर है। मेष, कर्क, तुला, मकर, ये लगन ऐसे हैं जिनका स्वभाव चर है। चार लगन स्थिर हैं और चार है द्विस्वभाव। स्थिर का अर्थ है एक ही जगह पर रुकने वाली, रहने वाली चीज। जैसे कई बार गाड़ी खरीद ली, हादसा हुआ और वो एक जगह पर या पुलिस स्टेशन में या कहीं पर भी खड़ी हो गई, ये स्थिर लगन में खरीदी गई चीज का स्वभाव है। और द्विस्वभाव, दो स्वभाव वाले, अर्थात कभी वो गाड़ी चल पड़ी, कभी वो खराब होकर जो है मैकेनिक के पास खड़ी या मोबाइल खराब होकर रिपेयर शॉप पे पड़ा रहा, फिर आ गया, फिर चला गया। तो इस समस्या से छुटकारा कैसे पाए, उसके लिए आपको इन चार लग्नों का चयन करना है। मेष, कर्क, तुला और मकर। आप चलने वाली चीजों को इन चार लगनों में खरीदें। अब ये चार लगन आम आदमी कैसे निकाले, क्योंकि ब्राह्मण ज्योतिषी के लिए तो ये चीज बड़ी आसान होती है, आपके लिए बड़ी मुश्किल होती है। आप गूगल पर जाए, वहां पर जाकर आप सर्च करें कि आज चर लगन किस समय से किस समय तक चलने वाला है, क्योंकि एक चर है, दूसरा द्विस्व है, तीसरा स्थिर है, ऐसे ये लगन चलायमान रहते हैं। आपको जानकारी वहां से प्राप्त हो सकती है, या फिर आप यदि कुंडली का सॉफ्टवेयर आप अपने उसमें रखते हैं तो आप उस दिन का समय जो है डाल के देखेंगे तो अगर आपको वहां पर चर लगन मिलता है तो आप उस समय पर गाड़ी को निकलवाने का समय निर्धारित कर लीजिएगा।
लेकिन इसमें भी एक थोड़ी विशेष सावधानी रखें, ये प्रोसेस करने के बाद भी, या फिर किसी योग्य ब्राह्मण से गाड़ी निकलवाने की जानकारी आप प्राप्त करें। ये दो ऑप्शन आपके पास होते हैं। इसमें भी आप विशेष सावधानी क्या रखें कि जब गाड़ी को निकलवाते हैं तो वहाँ पर एक सावधानी रखें कि जो गाड़ी आपकी निकलने का समय है एजेंसी से, वो सवा का हो, पौने का टाइम ना हो, क्योंकि पौना जो होता है four five, four plus five, इसका जोड़ बन गया नौ, और नौ का एक चार नौ चौदह, ये अंकों की संख्या जो है खाली बताई गई है। तो इनमें कोई भी कार्य जो है करना नहीं चाहिए, कोई चीज़ नहीं खरीदनी चाहिए। साढ़े पे भी आप जैसे कि साढ़े दस, साढ़े ग्यारह, इस समय पर भी आप जो है गाड़ी को एजेंसी से ना निकलवाएँ, ना ही उसका पूजन करें। इन दोनों टाइमों का विशेष कर आप ध्यान रखें। ये ध्यान रखने के बाद जब गाड़ी आप एजेंसी से लेते हैं तो गाड़ी स्टार्ट होनी चाहिए, बंद गाड़ी आप कभी भी एजेंसी से मत लीजिएगा। और आपकी गाड़ी चलती अवस्था में और गाड़ी की दिशा जो है, गाड़ी का मुंह है, वो आपका उत्तर दिशा की तरफ होना चाहिए। जब आप गाड़ी को चलाते हैं तो गाड़ी आपकी कम से कम सौ कदम उत्तर दिशा की तरफ चले। मोबाइल के लिए ये चीज़ ज़रूरी नहीं है, पर गाड़ी के लिए विशेष कर ये चीज़ ज़रूरी है। लेकिन सवा का जो है मोबाइल के लिए भी ज़रूरी है। तो इससे आप इन समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं और किसी बड़े हादसे से भी बच सकते हैं। दिनों का भी विशेष कर ध्यान रखें इस पे। शुक्रवार सबसे उपयुक्त समय दिन होता है। बाकी आपकी कुंडली के, आपकी राशि के अनुसार आप थोड़ा सा अगर उसमें स्वयं विश्लेषण करें कि आपको कौन सा दिन आपके लिए अच्छा रहता है, कौन सा दिन अच्छा नहीं रहता, क्योंकि डेली दिनचर्या में यूज होने वाले दिनों का हमें पता होता है हमारे लिए कौन सा दिन अच्छा रहता है। तो उसमें से आप अपने किसी भी अच्छे दिन का चयन करें और आप इस समय समस्या का समाधान करें, या फिर किसी योग्य ब्राह्मण ज्योतिषी से आप जो है इस समस्या का समाधान अच्छा मुहूर्त निकलवा कर कर सकते हैं, क्योंकि वो लंबा प्रोसेस है। ये मैंने आप लोगों को शॉर्टकट का मुहूर्त बताया है जिसे आप स्वयं भी कर सकते हैं। और दोस्तों, इसके अलावा यदि आपको कोई भी किसी भी प्रकार की जानकारी में असमंजस है तो आप हमारे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज भेजकर पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। और यदि कोई और विषय को आप जानते हैं, उसे शेयर करना चाहते हैं, उस पर आप चाहते हैं कि वो सबको पता लगे, तो वो भी आप हमें शेयर कर सकते हैं, उस पर भी हम वीडियो बनाएंगे, क्योंकि ज्ञान अपार है, ज्ञान किसी के पास भी हो सकता है और पूरे संसार में चले, ये सबके लिए अच्छा होता है।
आज के लिए इतना ही, फिर किसी नए विषय पर आप लोगों के समक्ष आएंगे और आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा ताकि ये जानकारी अन्य लोगों तक भी जा पाए और बड़े हादसे होने से हमारी ये दुनिया बची रहे, सभी खुश रहे, आप भी खुश रहिए। और कमेंट में जानकारी कैसी लगी है इसका रिएक्ट ज़रूर करें और सुंदर शब्दों में जय गौ माता ज़रूर लिखने का प्रयास कीजिएगा। नमस्कार, जय गौ माता की।